जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्लास 11th के english के सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। जैसे कि आप सभी को पता है कि 17 फरवरी को जो मॉर्निंग शिफ्ट के बच्चे हैं इनका पेपर हो चुका है, exam हो चुका है english का। तो आज की इस वीडियो में हम उसी question paper की आंसर की को देखने वाले हैं, उसकी जो मार्किंग स्कीम है english की, उसको इस वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से लाइन टू लाइन आपको यहाँ पे समझाने वाले हैं, ठीक है। और इस वीडियो से होगा क्या कि आपको इतना अंदाजा लग जाएगा कि आपके जो मार्क्स हैं पेपर में वो कितने आ सकते हैं। और साथ ही ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है जिनका कल पेपर है, यानी कि 20 फरवरी को पेपर होने वाला है। जिनका हो चुका है 17 को उनके लिए भी है, और जिनका होने वाला है उनके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि उन्हें ये अंदाजा लग जाएगा कि जिनका पेपर है कि भाई हमारा पेपर का स्टैंडर्ड कैसा है, क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाएंगे, अगर कुछ चेंजेस भी हुआ है तो भी वो मैं आपको यहाँ पे समझा दूंगा, ठीक है। तो आप सभी वीडियो को पूरा जरूर से देखिएगा। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है हमारी मार्किंग स्कीम जो कि, अ, सीबीएसई की तरफ से दी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है कॉमन एनुअल एग्जामिनेशन, ठीक है, मॉर्निंग शिफ्ट का यहाँ पे है ये वाला, और लिखा हुआ है english का मार्किंग स्कीम। मैं आपको पेपर दिखाता हूँ आपका, ये रहा आपका पेपर मॉर्निंग शिफ्ट का, जो कि ऑलरेडी आपका 17 तारीख हो चुका है। तो अभी जिन बच्चों का 20 तारीख को पेपर है उनके लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। आइए समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे था कि, अ, देखिए पेपर का पैटर्न तो सेम ही था, ए रीडिंग का था, बी जो था राइटिंग स्किल्स का, और सी जो था लिटरेचर वाला पार्ट था, ठीक है। सेक्शन नंबर ए था बच्चों हमारा यहाँ पे, जिसमें पहला क्वेश्चन था हमारा 10 नंबर, तो कुछ वन वर्ड के थे, कुछ नॉर्मली क्वेश्चन थे, ठीक है। तो एक एक करके हमको हर एक को समझेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ है कि इन्वायरमेंटल इंपैक्ट के बारे में दिया गया, प्लास्टिक बैग्स के बारे में यहाँ पे बात की गई है, बहुत ही अच्छा, यानी कि ये ना एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि आपके माइंड बेस पे था ये, ठीक है, एक पैसेज था ही नहीं एक तरीके से आप ये मान लो, क्योंकि इसमें एक रियल सच्चाई बताई गई है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो, अ, एनवायरमेंट प्रदूषित होता जा रहा है उसके बारे में बात है, ठीक है। अब मार्किंग स्कीम को देख लेंगे और क्वेश्चन को देखेंगे। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ था बच्चों, पहला दिया हुआ था कि according to the passage people object to the banning of plastic bags. क्यों कर रहे हैं भाई? क्योंकि अपने कन्वीनियंट के लिए कर रहे हैं ताकि पर्यावरण प्रदूषित ना हो, ठीक है। And second question, the environmental balance of, of the oceans is being thrown off by plastic bags because, यानी कि एनवायरमेंटल जो बैलेंस है इसमें जो समुद्र होते हैं वो क्यों उसको ज्यादा नुकसान पहुंच रहा है, तो उन्हें नुकसान इसलिए पहुंच रहा है, पहुंच रहा है क्योंकि many species of sea animals are dying due to plastic bags, ठीक है ना। दूसरे का सी वाला हमारा राइट है। तीसरा क्वेश्चन क्या है कि what to do most individuals due to plastic bags, तो क्या करते हैं वो, वो करते हैं leave them as a trash. वो प्लास्टिक बैग्स को क्या करते हैं बच्चों, ऐसे ही फेंक देते हैं कचरे के समान, ठीक है, लेकिन उसे कचरा समझ के नहीं बल्कि इसको रिसाइकल करने के लिए भेज देना चाहिए। पहली बात तो प्लास्टिक दो तरीके का होता है, एक होता है जिसे हम रिसाइकल कर सकते हैं, एक जो होता है अनरिसाइकेबल होता है, ठीक है, वो, अ, मतलब ये सारी चीजें होती है, तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है। And the best option is replace plastic bags, यानी कि प्लास्टिक बैग्स को इसमें से कौन सा रिप्लेस कर सकता है, तो वो होते हैं क्लोथ्स बैग हो सकते हैं, यानी कि हमारे जो कपड़े, कपड़े वाले जो बैग होते हैं ना, वो इसको, अ, कर सकते हैं रिप्लेस, यानी कि इस जगह हम इसे यूज कर सकते हैं। जैसे पेपर बैग है, ठीक है, और रिसाइकेबल प्लास्टिक बैग्स है, डिजाइनर बैग्स है, तो ये नहीं कर सकते, लेकिन जो क्लॉथ बैग है ये ऑलरेडी कर सकते हैं, ठीक है, इसके जगह हम इसको यूज कर सकते हैं, ऐसा बोला गया। अब पांचवा क्या था भाई कि why are paper bags not good alternative of plastic bags, because of that trees are cut to make them, क्योंकि पेपर जो बैग, पेपर बैग जो होंगे उनको काट, उनको बनाने के लिए हमें पेड़ों को काटना पड़ेगा, ठीक है। Why is not good to burn plastic, यानी कि अगर हम, हम प्लास्टिक को नहीं जलाते हैं तो ये क्यों अच्छा नहीं है, because of that burning plastic emits toxic gases the harm at atmosphere and increase the level of VOC in the air, यानी कि बहुत सारे टॉक्सिक गैसेस को ये निकालता है जिससे हमारे पर्यावरण को बहुत ज्यादा प्रदूषित करता है, ये नुकसान पहुंचाता है, इसलिए हमें प्लास्टिक को नहीं जलाना चाहिए, ठीक है। सातवां था कि how are sea animals affected by plastic bags, जो सी एनिमल्स है वो कैसे अफेक्टेड होते हैं, because of that animals mistake the size, shape, texture of the plastic bag for meal and find its airway cut off. This plastic bags enter the mouth, stomachs and, uh, intestinal tract of sea animals, यानी कि तरीके से ये उनके जीवन को बहुत ही ज्यादा खतरनाक परिणाम पहुंचा रहे हैं, बस इतना आप समझ लीजिए, ठीक है। एंड देन कि why, uh, we do not alternatives of plastic bag, यानी कि, uh, why we, why do we need alternatives, हमें क्यों चाहिए ये, तो हमें चाहिए बहुत वजह से, वो आप यहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद में क्या क्वेश्चन है कि find word from passage which mean the same as the following garbage, para number 1। तो गार्बेज को क्या बोलते हैं, ट्रैश बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद find the word from the passage which mean the same as the following waste disposal area. Waste disposal area को हम बोलते हैं बच्चों लैंडफिल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हो गया अच्छे तरीके से। अब दूसरा वाला देख लेते हैं, तो दूसरा वाला पैसेज ये आपका 8 नंबर का आएगा और इसको, इसको भी हम आंसर देख लेते हैं सारे के सारे। यहाँ पे बेसिकली मोबाइल्स के बारे में बात की गई है, ठीक है, तो मोबाइल्स के डेटा के बारे में बात की गई। क्वेश्चन देखेंगे, सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि according to the text do mobile phones lead the brain tumours, यानी कि क्या इस पैसेज के अकॉर्डिंग जो मोबाइल फोन है वो, अ, ब्रेन ट्यूमर्स को लीड करते हैं, यानी कि इससे ये हो सकता है। डी नॉट इनफ डाटा, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि, अ, होता तो है, लेकिन अगर आप ये कहें कि डेफिनेटली सभी को हो जाता है तो ये गलत हो जाएगा, तो हम कहेंगे नॉट इनफ डाटा, कम है बेसिकली ये बात, ठीक है। एंड, uh, इसको देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन क्या है कि the year 2011 significant in this passage because it was the year when mobile phones, यानी कि ये ईयर किस लिए ज्यादा फेमस है, because mobile phones were researched. इस टाइम पे जो मोबाइल फोन थे वो ज्यादातर, अ, जो रिसर्च थी वो हो चुकी थी और मोबाइल फोन मार्केट में आने ही वाले थे, ठीक है, इसीलिए ज्यादा माना जाता है।
Why does the article mention microwave oven, यानी कि माइक्रोवेव ओवन को यहाँ पे क्यों दिया गया है, तो they also use for M R, E M R, ये राइट है, ठीक है। फोर्थ क्या है, dash emitted by mobile phones can be absorbed by human tissues, तो क्या होता है भाई इसके लिए, रेडियो फ्रीक्वेंसी एनर्जी होती है, ठीक है। And then as per the table given, जो आपको यहाँ पे एक टेबल दिया गया है, ठीक है, ये टेबल दिया गया है, इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे आंसर देना है कि as per the table given, if you have been using mobile phone for a long time you are mostly like, यानी कि अगर आप ज्यादा देर तक इसको ज्यादा टाइम से मोबाइल को यूज करें तो आप कैसे होंगे, तो आंसर क्या होगा भाई, आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा B, more likely to have a, एक सेकेंड, हेडेक, यानी कि ये जो है आपको सर में बहुत ज्यादा दर्द कर सकता है अगर आप ज्यादा टाइम से फोन को यूज करते रहे, ठीक है। उसके बाद में पांचवा था कि व्हाट वर द एक सेकेंड, ये इंडिविजुअल्स के लिए है बेसिकली, सॉरी जो विजुअली इंपायर्ड कैंडिडेट्स है उनके लिए, ठीक है। छठा क्या था कि what does the writer mean by to err on the side of caution, तो क्या है भाई इसके बारे में आप यहाँ से पढ़िए इसको, ये रहा आपका, ठीक है। मैं आपको अब दिखा देता हूँ जो आपके क्वेश्चन हैं ये वाले, आप इसे पढ़ लीजिए, सातवां, आठवां और छठा, ठीक है, और तीनों के क्वेश्चन के आंसर आपके ये रहे। जो मेन आंसर है आपका बच्चों मार्किंग स्कीम में वो यही दिया हुआ है, अगर आपने ये लिखा होगा तो आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये आपके दोनों कंप्लीट हो गए। अब उसके बाद में जो है वो आ जाता है आपका यहाँ पे देखिए नोट मेकिंग वाला पार्ट। तो नोट मेकिंग वाली देखिए मैंने यहाँ पे नहीं बताया, क्यों नहीं बताया, क्योंकि नोट मेकिंग के ऊपर देखिए आ, काफी टाइम लग जाता है और वीडियो फिर से आपकी काफी लेट हो जाती है, इसीलिए नोट मेकिंग का मैंने आपको एक फॉर्मेट बता देता हूँ कि मार्क्स आपको कैसे मिलेंगे। नोट मेकिंग में जो आपका टाइटल रहेगा, एक नंबर आपको टाइटल का मिलेगा, नंबरिंग एंड आइडेंटिंग का आपको एक नंबर मिलेगा और एब्रीविएशन का एक नंबर मिलेगा। दो नंबर मिलेंगे आपको नोट्स के और समरी के मिलेंगे तीन नंबर। टोटल कंटेंट जो मिलेगा वो आपका दो नंबर के यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर जो है वो आपके यहाँ पे आठ नंबर बन जाए, ठीक है। ये चीज यहाँ पे, यानी समरी में देखो जो समरी होगी ना आपके तीन नंबर की, उसे दो तरीके से डिवाइड किया गया है कि कंटेंट और आपके जो वर्ड पावर है वो एक नंबर, इस तरीके, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि नोट मेकिंग आपको करनी कैसे चाहिए। तो नोट मेकिंग के ऊपर देखिए मैंने एक बनाया हुआ था, जैसे मैंने ये टाइटल लिखा है कि पेडेस्ट्रियन इन दिल्ली, तो आपने इस तरीके से एक टाइटल लिख देना है। फिर आपको क्या करना है, कम से कम तीन जो है वो आपको यहाँ पे नोट्स बनाने हैं, जैसे एक दो तीन। अब इन सभी के अंदर आपको तीन कम से कम तीन से चार चार जो है वो सब हेडिंग्स बनानी। जैसे मैंने एक नोट्स बनाया हुआ है कि major city of pedestrian, poor maintenance sidewalk थी, डेंजरस इलेक्ट, इलेक्ट, जो इलेक्ट्रो इंस्टॉलेशन है, गार्बेज डंप है, वाटर लोड फुटपैड्स है, लाइफ कैसे रीजंस की। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक ही का तीन से चार चार जो है वो नोट्स भी बना रखे हैं और हेडिंग बना रखे हैं। तो ये आपको इस तरीके से करना है। फिर आपको कुछ एब्रीविएशन याद रखनी है। एब्रीविएशन का मतलब होता है बेसिकली जो आप वर्ड यूज कर रहे हो ना उसका एक छोटा सा वर्ड होता है बेसिकली, ये बात है। समरी में आपको ज्यादा नहीं, आपका जो पेज है ना उसका बस एक पेज लिख देना, ज्यादा मत लिखना, ठीक है। एक पेज भी ज्यादा हो गया, एक पेज के चार पांच लाइन छोड़ देना बस।
ठीक है। तो ये आपकी समरी हुई कंप्लीट। अब बात करेंगे SECTION नंबर बी की। तो यहाँ पे नोट मेकिंग का आपका पार्ट ये हम हटा देते हैं क्योंकि इसकी प्रैक्टिस आपको खुद करनी है। अब SECTION नंबर बी को अगर हम समझेंगे तो यहाँ पे आ जाता है कि, अ, आपको फिल करना है किसके संबंध में, एक सही फॉर्म वर्ब का, वर्ब की सही फॉर्म के साथ। तो क्या है सबसे पहला, when he wake up his mother already breakfast या फिर हिज मदर प्रीपेड ब्रेकफास्ट। तो यहाँ पे किस तरीके की वर्ब आने वाली है, तो व्हेन ही के बाद में आएगा बच्चों वोक अप, क्या आएगा, वोक अप। तो लिखेंगे व्हेन ही वोक अप, जब वो जागा, his mother had already prepared breakfast, यानी कि उसकी जो मदर थी वो ऑलरेडी ब्रेकफास्ट बना चुकी थी, ठीक है, जब वो उठता है। और हमारे घर में भी ऐसा ही होता है, जब हम उठते हैं ना तब तक घर में खाना जो होता है वो बन भी चुका होता है। बी क्या हुआ है, we go to London last year because our friend invite us. तो यहाँ पे किस तरीके की फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी, तो यहाँ पे आएगी गो की जगह आएगा वेंट एंड, uh, इनवाइट की जगह आएगा हैड इनवाइटेड। तो लिखेंगे we went to London last year because our friends has invited us, इस तरीके से, ठीक है। अब सी क्या जाता है, uh, सी दिया हुआ है कि ही elect as an MLA and he take oath on Monday, यानी कि वो, वो प्रधानमंत्री बन गया, यानी कि एमएलए बन गया, अब वो शपथ लेगा सोमवार को। तो क्या होगा कि ही इज इलेक्टेड या फिर he has been elected as an MLA and he will take oath on Monday, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। एंड द, uh, अनदर कि I like the flowers that you bring for me yesterday, मुझे अच्छे लगे वो फूल जो तुम मेरे लिए कल लेके आए थे। तो क्या आएगा यहाँ पे, I like the flowers that you brought for me, for me to, uh, yesterday, जो तुम मेरे कल लेके आए थे। तो यहाँ पे नहीं कि जो मैंने अंडरलाइन कर रखे हैं वर्ड्स ना, वो, वो यहाँ पे आने वाले। अगर आप ये भर के आए हैं सारे के सारे तो आपके यहाँ पे 4 नंबर ये कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। अब क्या जाता है, अब यहाँ पे बच्चों आपको रीअरेंज करने हैं, ठीक है, जैसे for it Delhi entire search neighbourhood by cat, ठीक है ना। तो इसका सिंपल सा जो, अ, क्या बन जाएगा सेंटेंस, सेंटेंस बन जाएगा इस तरीके से कि I search the entire neighbourhood for my cat, यानी कि मैंने अपने आसपास को पड़ोसियों को पूरा देख लिया लेके अपनी कैट को ढूंढने के लिए, ठीक है। दूसरा क्या है, he doing me asked I was there but, यानी कि क्या होगा कि asked, he asked me what I was doing there, यानी कि उसने मुझसे पूछा था कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, यानी कि या फिर मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, ठीक है। And the third part, rainy the forecast said the next day that would be, क्या वुड बी, तो यहाँ पे क्या आएगा, the forecast said that the next day would be rainy, यानी कि, अ, हमें बताया गया था कि, अ, अगले दिन बारिश होने वाली है, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। You would like some gardening for to do me, मतलब, मतलब ये है कि would you like to do some gardening for me, इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है भाई। तो आपको मैंने SECTION A जो था आपका कंप्लीट करवाई दिया, बी का ये आपका पहला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया, कौन सा वाला, जो आपका ग्रामेटिकल पार्ट का होता है क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, तो ये आपका कंप्लीट हो गया। अब एक चीज यहाँ पे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 की, जो है आपके, अ, लिटरेचर वाला पार्ट, मतलब, अ, राइटिंग स्किल के बारे में। तो यहाँ पे देखो बच्चों, एक चीज मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने ना आपको कुछ एडवर्टीजमेंट कराए थे पिछली ही वीडियो में जो sample paper डाला था, और मैंने कहा था कि आपके लिए ना एक एडवर्टीजमेंट तो आएगा सिचुएशन वांटेड या फिर वीकेंड पे, और एक एडवर्टीजमेंट डेफिनेटली आपको मिलेगा फॉर सेल या फिर परचेज पे, और हुआ भी भाई बच्चों, फॉर सेल पे एक आया और एक वांटेड पे आया, ठीक है। जो मैंने सेम पैटर्न आपको करवाया था ना इससे पहले के पेपर में, सेम वही यहाँ पे आया हुआ है। और ठीक है, और भी एक चीज मैं बताऊंगा कि इसमें ना जो आपकी स्पीच है, ठीक है, पेपर में आपकी जो स्पीच है, दोनों स्पीच की मैं बात कर रहा हूँ, दो नहीं एक है बेसिकली, एक स्पीच की बात कर रहा हूँ, और डिबेट जो है ना, दोनों की दोनों डिबेट जो है वो मैंने आपको ऑलरेडी करवाई हुई है, ठीक है। और जो पोस्टर है बच्चों वो भी मैंने आपको करवाया हुआ था, और सेम टू सेम पोस्टर आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो यानी कि आप ये कह सकते हैं तरीके से सेक्शन नंबर जो बी है ना, उसमें अगर आप ये देखें तो पूरे के पूरे क्वेश्चन, बस आपका जो ग्रामेटिकल पार्ट पार्ट है उसे हम हटा दें तो वही आया है जो मैंने आपको सिर्फ दो ही sample paper में करवाया था, ठीक है। तो आप इस तरीके से अंदाजा लगा सकते हो कि हमारे जो sample paper आपके लिए अपलोड किए जाते हैं वो कितने ज्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं आपके लिए, ठीक है। तो इसलिए मैं हमेशा से कहता हूँ कि आप वीडियोस को ध्यान से देखा कीजिए। आप एडवर्टीजमेंट था, आपको लिखना था किसके ऊपर, आप विपिन कुमारी या फिर नीरू कुमारी हैं, ठीक है। आप, अ, अ, a leading, uh, architect practising a Delhi. Basically यहाँ पे क्या है कि आपको ना एक अपना जो इंडिपेंडेंट हाउस है आपने ये बनाया, अब आप जो है आपको ना यहाँ पे खरीदना है, एक घर खरीदना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप वांटेड प्रॉपर्टी टाइटल डाल सकते हैं, मेंशन जब ये लिखेंगे तो आपको लोकेलिटी मेंशन करना है, साइज मेंशन करना है, ठीक है, एंड जो आपको स्पेसिफिकेशन चाहिए वो मेंशन करना है। जैसे कि मुझे अकोमोडेशन चाहिए, accommodation wanted, required a fully furnished 3 B H K independent house या फिर अपार्टमेंट इन कहाँ पे, south extension on main road with spacious kitchen, मुझे किचन भी चाहिए, अच्छी कार पार्किंग चाहिए, सर्वेंट क्वार्टर्स चाहिए यानी कि नौकरों के रहने के लिए घर होने चाहिए, तो serve as residence cum office at uninterrupted water and electricity supply is must, यानी कि यहाँ पे पानी हमेशा आना चाहिए और इलेक्ट्रिसिटी कभी कटनी नहीं चाहिए, ऐसा जो है मुझे एक अकोमोडेशन चाहिए। जो भी इंटरेस्टेड पार्टीज है या लीडर्स है वो मुझसे बात करे क्योंकि मुझे घर खरीदना है इस तरीके से, तो अकोमोडेशन वांटेड इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। ये सिचुएशन वांटेड ही एक तरीके से, ओके।
एंड अब क्या आता है, अब दूसरा जो था बच्चों वो आया था आपका फॉर सेल के ऊपर, ठीक है। आपको सेल करना है, क्या सेल करना है, ओल्ड कार आपको सेल करनी है, क्योंकि आप जो वो दूसरी सिटी में आप जो है मूविंग कर रहे हैं। कैसे लिखेंगे भाई सेल के लिए, तो सेल के लिए देखिए यहाँ पे जो है पार्ट दिए हुए दिए गए हैं। मैं आपको क्या क्या बताना होगा, इसमें बताना है रजिस्ट्रेशन के बारे में, एवरेज प्राइस क्या होगी, कंडीशन क्या है टायर्स की, इंटीरियर डिजाइनिंग क्या है, इंश्योरेंस है या नहीं है, और जो आपकी डिटेल है वो बता देंगे। तो लिखेंगे कैसे, लिखेंगे फोर सेल, ठीक है। फोर सेल लिखने के बाद में अवेलेबल है, क्या अवेलेबल है, मारुति सुजुकी डिजायर 2004 और तेरह सौ सीसी सिल्वर कलर है, ट्रेवल्ड है नौ हजार नौ सौ, सॉरी, निन्यानवे हजार किलोमीटर ओनली। ओनली क्यों लिखा है, मात्र, केवल। और जब ये ओनली लिख देते तो लोगों को ऐसा लगता है कि यहाँ कम ही चला है, लेकिन अगर हम निन्यानवे हजार ऐसे लिख देंगे तो लगेगा और इधर इतना चल गया, ठीक है ना। तो उसके बाद में क्या अवेलेबल है, मारुति सुजुकी डिजायर अवेलेबल है, जिसका मॉडल नंबर क्या है दो हज़ार चार, तेरह सौ सीसी, सिल्वर कलर है, ट्रेवल है nineteen ninety, ninety nine kilometre only है, चंडीगढ़ रजिस्ट्रेशन हुआ है इसका, ठीक है, स्ट्रांगली यूज्ड है, fitted with alloy wheels and latest Panasonic music system, यानी कि एलॉय व्हील्स हैं इसमें, ठीक है, पैनासोनिक म्यूजिक सिस्टम आपको मिल जाएगा with CD player, hundred watts amplifier आपको मिल जाएगा मेरी गाड़ी में, आपको वूफर एंड स्पीकर मिल जाएगा, यहाँ पे 15 के एमपीएल का आपको पेट्रोल विद एसी मिल जाएगा, ठीक है, लेदर अपहोल्स्ट्री मिल जाएगा, being interior, sunroof, good condition, fully insured, सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। अब जो इंटरेस्टेड पार्टी है, जो बंदा है, वो राजा या रजनी से यहाँ पे इस नंबर से कॉल कर सकता है, मिल सकता है और कार को खरीद सकता है, ये चीजें यहाँ पे, ठीक है ना। तो देखिए एकदम सिंपल सा एक, एक छोटी छोटी टोन में ना, मतलब नॉर्मली मैं अपनी आवाज को थोड़ा धीरे इसलिए रखा हूँ क्योंकि वीडियो बनाते बनाते कई बार होता है ना कि गला बैठने लगता है, ठीक है, तो इसीलिए मैं इस वीडियो में थोड़ा धीरे ही बोल रहा हूँ ताकि आपके और आपको भी सुनने में अच्छा लगे और मुझे भी बोलने में अच्छा लगे, ताकि मैं ज्यादा देर तक बोल लूँ, तभी तो एक घंटे की वीडियो बन पाएगी, है ना, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, इसीलिए, ठीक है। चलिए अब दूसरा वाला देख लेंगे। तो दूसरे वाले में थी आपकी एक स्पीच, तो स्पीच किसके ऊपर थी भाई, नहीं पोस्टर था बेसिकली। पोस्टर किसके ऊपर था, पोस्टर था कि स्कूल लाइब्रेरी में आपको बुक्स की वैल्यू बतानी है, गुड रीडिंग जो हैबिट्स हैं इसके बारे में बताना है, तो इसके ऊपर आपको पोस्टर लिखना है। तो भाई एक इसी का सेम टू सेम पोस्टर मैंने आपको ऑलरेडी करवाया हुआ था, किसके ऊपर, books our best friend, same to same ये मैंने आपको करवाया हुआ था, ठीक है, और ये सेम टू सेम आपका पोस्टर आ भी गया, ठीक है। तो देखो भाई पोस्टर, आप पोस्टर में आपके तीन नंबर तो पक्के हो गए, अगर आपने वीडियो देखी होगी, समझा होगा अच्छे तरीके से, प्रैक्टिस की होगी। तो बुक्स आवर बेस्ट फ्रेंड हमारी बहुत अच्छी दोस्त होती है, ठीक है। बुक्स से हमें मिलता क्या है, तो बुक्स से हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, हमें इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, हम हमें इससे खुशी प्राप्त होती है, हमें इससे ज्ञान मिलता है, बहुत सारी चीजें मिलती है, ठीक है। लाइब्रेरी की जब हमें बात की गई है तो लिखेंगे your school library टेन थाउजेंड बुक्स, आपकी स्कूल की लाइब्रेरी में तकरीबन दस हजार से ज्यादा बुक्स हैं, ठीक है। और ये बुक्स आपको उस समय मदद करेंगी when you are gloomy और lonely, your best friend is a book. ये बहुत अच्छी बात है कि जब आप अकेले होते हैं, जब आप उदास होते हैं, उदासीनता में भर जाते हैं, ठीक है, आपको कुछ समझ में नहीं आता है, तो उस समय आपका जो सबसे अच्छा, सबसे प्यारा, सबसे बढ़िया जो दोस्त होता है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी किताबें होती हैं, ठीक है। Take a, take a book, take a book a day, don't delay, ठीक है ना, यानी कि आज ये बुक लो, देरी मत करो। Make reading regular good habit, यानी कि make, make reading a regular habit and it will be definitely good habit, इस तरह। अब slogan, read best, speak best, think best. अच्छा पढ़ो, अच्छा बोलो और अच्छा सोचो। और एक तो सबसे बढ़िया बात है क्या, डोंट जज a book by its cover, just read it, यानी कि किसी को भी उसके हुलिये से अंदाजा नहीं लगाना चाहिए, बस उसको पढ़ना चाहिए, ये चीज है। एंड द लास्ट कि reading makes a ready man, यानी कि जब पढ़ेंगे तभी तो एक अच्छा व्यक्ति बनेंगे, ये बात है। तो आपको यहाँ पे बुक्स की इंपॉर्टेंस पता चल गई, लाइब्रेरी की इंपॉर्टेंस पता चल गई, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपका पोस्टर कंप्लीट हो गया। अब दूसरा पोस्टर भी देखिए, मैं आपको बता देता हूँ। दूसरा पोस्टर था कि यहाँ पे अवेयरनेस आपको क्रिएट करनी थी, इसके बाद किसके बारे में, disposal and making Delhi garbage free city, ठीक है। और बेसिकली यहाँ पे जो आप ये कह सकते हैं कि क्लीन सिटी कैंपेन के संबंध में, तो सेम टू सेम मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका था, ठीक है, क्लीन सिटी कैंपेन, और ये आपकी सपोर्ट में भी दिया हुआ है, let's make Delhi a better place to live, यानी कि हमें दिल्ली को जो, अ, जीने के लिए अच्छी जगह बनाना है। इसमें आप जो है लिटरिंग है, स्पिटिंग है, ओपन यूरिन है, यूरिनेशन यानी कि मूत्रालय करना, ठीक है, थूकना या फिर शौच करना, ये नहीं करना चाहिए। और इसमें जो है ना आप इस तरीके से एक दो फूल पत्ते बना के जो है वो गार्बेज के बारे में बता सकते थे, एक दो, ठीक है, गार्बेज को बाहर नहीं फेंकना चाहिए, और भी एक दो बातें थी। और इस तरीके से नो करके लिख के new Delhi council health department, इस तरीके से आप लिख देंगे, ठीक है ना। तो सिंपल से आपका ये पोस्टर भी कंप्लीट हो जाता है। और इस तरीके से आपने किया होगा। अगर जिन बच्चों ने ये पोस्टर बनाया है, ठीक है, जो दो मैंने आपको दिखाए हैं, बनाए हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ठीक है। आगे चलें तो अब हमारे यहाँ पे देखते हैं आगे कौन सा आ जाएगा। तो अब आगे आएगी हमारी स्पीच राइटिंग, ठीक है। तो अब तीसरी है बच्चों हमारी स्पीच राइटिंग। स्पीच राइटिंग हमारा टॉपिक है, टॉपिक है इंपॉर्टेंस ऑफ ग्रैंड पेरेंट्स, यानी कि हमारे जो दादा दादी होते हैं इनके हमारे जीवन में क्या इंपॉर्टेंस है। तो भाई मैंने आपको करवा रखी थी इंपॉर्टेंट, हमने लिखा था इंपॉर्टेंस ऑफ पेरेंट्स, ठीक है, नहीं पेरेंट्स नहीं, हाँ हमने भी ग्रैंड पेरेंट्स ही कराया था, और सेम टू सेम बच्चों वही यहाँ पर आ गया है, सेम टू सेम वही आ गया है। तो हम कैसे लिख देंगे स्पीच, कैसे लिखते हैं, जो इवनिंग के बच्चे ध्यान से समझो। Respective principal, all dear teachers and all my dear friends, today I am going to express my views on the importance of grandparents in our life. तो क्या इंपॉर्टेंस है ग्रैंड पेरेंट्स की हमारी लाइफ में, उसके बारे में हम यहाँ पे समझने वाले हैं, ठीक है। तो आइए एक एक करके हर एक क्वेश्चन के आंसर को, मतलब जो भी है आपका, उसको मैं आपको अच्छे तरीके से समझा दूंगा।
देखो आवर ग्रैंड पेरेंट्स, मुझे ये थोड़ा सा पतला कर लेना चाहिए ताकि आपको अच्छे समझ में आए, ठीक है। देखो our grandparents are story teller, personal game centre, favourite cook, polite teachers and bounds of unconditionally love. यानी कि हमारे जो दादा दादी होते हैं ये एक तरीके से हमारे लिए कहानीकार जैसे होते हैं और हम अपने गेम्स की दादा दादी के साथ ही खेलते हैं। हमारे ये अच्छे रसोइया भी होते हैं एक तरीके से, हमारे अच्छे शिक्षक भी होते हैं और बिना शर्त के, बिना किसी भी बात के हमेशा हमसे प्यार करते हैं, कभी भी हमसे दूर नहीं जाते, ठीक है। They have, uh, multiple roles to play, हमारे लिए बहुत ज़्यादा रोल्स प्ले करते हैं। They are heroes of their grandchildren, यानी कि वो अपने नाती पोतों के लिए एक हीरो की, हीरो से कम नहीं होते, ठीक है। Stories of their struggles and, uh, hardships always inspire to young minds for a lifetime. आपके अगर माता पिता फिर दादाजी से आप पूछेंगे कि उनके टाइम पे गरीबी कैसी थी, तो वो बताएंगे कि हमने ऐसी ऐसी गरीबी जीती है कि हम दो से चार दिन हमें खाना नहीं मिलता था, ठीक है ना। नॉर्मली हम जो मिडिल क्लास के बंदे होते हैं ना, उनके घर में ऐसा होता है। तो आप पूछोगे अपने कभी दादा दादी से जाना गाँव या फिर आप साथ में रहते तो पूछना, आज ही पूछना कि दादी मुझे ये बताओ या दादा ये बताओ कि जब आप थे और हमारे पास ये इतना ज़्यादा बंगला वगैरह नहीं था, हमारी कंडीशन अच्छी नहीं थी, तो उस टाइम पे कैसा चलता था हमारा जीवन, तो वो बताएंगे कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल था। आज के टाइम पे हमारे लिए कोई ज़्यादा स्ट्रगल की बात नहीं है ये, ठीक है, क्योंकि हमें तो बना बनाया मिल गया, हमारे माता पिता ने जो हमें दे दिया, हमें अच्छा जीवन दिया है, हमें इसका शुक्रगुजार होना चाहिए, ठीक है। एंड, uh, बस ये तो एक दिल की फीलिंग हुई। They come to, uh, this, uh, rescue their grandchildren whenever need, यानी कि वो हमेशा अपने जो नाती पोते हैं उनकी सेवा करने के लिए तैयार रहते हैं। Grandparents help us in developing dreams and imagination, वो हमारी कल्पना को, हमारे सपनों को सच करने में हमारी मदद करते हैं। They, uh, nurture of spirit of encourage mental growth while giving us sense of self growth, यानी कि एक तरीके से ये जो है हमें, हमें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं मेंटली रूप पे व्हेन जब हम अपने आप को और विकसित कर रहे होते हैं, ठीक है। They are cheerleaders and motivators, यानी कि वो हमारे लिए एक तरीके से हमारी खुशी का भी जरिया होते हैं और हमें मोटिवेशन करने के लिए भी, अ, ज़्यादा मेहनत करते रहे, ठीक है। Grandparents are role model, वो एक रोल मॉडल की तरह होते हैं। Their actions speak greater than their words, यानी कि वो जो, अ, एक्शन, यानी कि देखो बूढ़े हो गए, हड्डियां बूढ़ी होंगी तो वो चल फिर तो पाएंगे नहीं ज़्यादा, तो वो जितना बोलते नहीं है, मतलब जितना काम करते नहीं ना, उससे ज़्यादा तो उनकी बातों में दम होता है, उनकी बातों से भी मोटिवेशन बढ़ती है, ठीक है। The way we should have in positive preparation of elder people in our, our minds, grandparents offer a wide range of knowledge, यानी कि तरीके से हमारी पॉजिटिव, अ, प्रिपरेशन के लिए हम ये जो हमारे दादा दादी होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं हमारे लिए, ठीक है, हमारी नॉलेज के लिए, क्योंकि इन्हें वो ज्ञान पता है जो हमें नहीं पता होता है, ठीक है। हमारे इमोशंस, हमारे एक्सप्रेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। They are playmates and often are, uh, great spectators for our performance, यानी कि हमारे लिए एक तरीके से ये सारी चीज़ें। अब देखिए यहाँ पे और भी कुछ कुछ बातें हैं तो आप इसे चाहो तो पढ़ लो, ठीक है। मैन मैन दादा दादी का क्या इंपॉर्टेंस होता है हमारे जीवन में, वो मैंने आपको बता दिया। और भी आप यहाँ पे बता सकते हैं कि दादा दादी से आपको अपने माता पिता के बारे में बहुत सारी बातें पता चलती है, आपको आपके खानदान के बारे में पता चलता है, आपको आपसे पहले की जो पुश्तें थी उसके बारे में पता चलता है, ठीक है। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंस होती है। मम्मी पापा जब मारते हैं तो हम दादा दादी के पास चले जाते हैं, और दादा दादी के सामने तो मम्मी पापा मारेंगे नहीं, ठीक है। तो वो बहुत भी, वो बात भी english में ट्रांसलेट करके लिख सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आप बहुत जो पॉइंट है यहाँ पे और भी दिए हुए हैं, आप चाहो तो इसे पढ़ लेना, क्योंकि टाइम ज़्यादा हो जाएगा अगर मैं आपको पूरा समझाऊंगा इसीलिए, ठीक है। चलिए अब जो हमारा दूसरा था उसको हम देखेंगे। तो दूसरी वाली हमारी जो बच्चों स्पीच है वो थी need to protect the environment, यानी कि हमें पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए जो बात, ठीक है। तो क्या था यहाँ पे देखते हैं कि क्वेश्चन को, तो लिखेंगे respective principal, all teachers and my dear friends, today I am going to express my views on the topic of need to protect the environment. आप लिखेंगे इस तरीके से, ग्लोबल वार्मिंग हैज ए, या फिर ग्लोबल वार्मिंग भी आ सकता है इस तरीके से, global global warming has accelerated the rise of temperature on earth. बहुत तेजी से ये ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है। The sea level is also rising and glaciers are melting away. Natural climates are taking to toll of life on earth. एक तरीके से जिस तरीके से ये ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ठीक है ना, ग्लोबल वार्मिंग जैसे जैसे बढ़ रही है इसने समुद्र का स्तर बढ़ा दिया है, ग्लेशियर पिघला दिए इसने, पृथ्वी पर प्राकृतिक आपदाएं आती जा रही हैं, बाढ़ बहुत आती है, कहीं पे वर्षा नहीं होती है, कहीं पे पीने का पानी अच्छा है, कहीं पे पीने का पानी अच्छा नहीं है, कहीं सूखे पड़ जाते हैं। तो ये कुछ कुछ चीजें यहाँ पे बताई गई, ठीक है। तो यहाँ से इतना पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद में man on himself to blame for deterioration of ecosystem, यानी कि जो मनुष्य है इसी ने पारिस्थितिक जो तंत्र है, एनवायरमेंटल हमारा जो सिस्टम है इसको बिगाड़ा है। Depleting forecast, industrial pollution, toxic wastes and vehicle pollution, cutting of tree in cities and lack of green cover are some of contributory factors. यानी कि uh, देखो पहले तो पारिस्थितिक को बिगाड़ने में मनुष्य का ही हाथ है, साथ ही जो वन घटते जा रहे हैं, उद्योगों का जो प्रदूषण हो रहा है, जहरीले जहरीले कचरे कचड़े निकल रही हैं, जलाए जा रहे हैं, नदियां प्रदूषित हो रही हैं, बाहर जो वाहन होते हैं इनसे जो प्रदूषण हो रहा है वो सब क्या दर्शाता है? तो ये दर्शाता है कि इस मानव ने ना यहाँ की हरियाली को खत्म कर दिया, यहाँ के पेड़ों को काट दिया है, जिससे पर्यावरण बहुत ही ज्यादा खराब होता चला, ठीक है। The entire process of environmental pollution, यानी कि पूरे का पूरा जो प्रोसेस है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन का, ये एक व्हीकल साइकिल की तरह है। The urgent need of the hour is to protect environment, यानी कि हमें बहुत ही ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमें अपने एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहिए। जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं have begun to create awareness by campaigning against polythene bags and recycling waste material, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं, आप लोग जो स्कूल में पढ़ रहे हैं, इनकी एक जिम्मेदारी है या फिर ये एक, एक इंपॉर्टेंट प्ले या रोल निभा सकते हैं इसको कम करने में, कि ये कुछ छोटे छोटे शोज निकालें, छोटे छोटे कैंपेन चलाएं, अवेयरनेस कैंपेन चलाएं, ताकि लोगों को इसके बारे में पता चले। क्योंकि जब लोगों को लगता है ना कि बच्चे ये बात कर रहे हैं तो लोग खुद शर्म के मारे ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। Let us join hands to protect our forest, हमें अब एक साथ मिलकर हमें अपने जो जंगल हैं इनको सुरक्षित करना होगा। ग्रो मोर ट्रीज, पेड़ों को हमें लगाना होगा। Check toxic pollution and change the our life style, यानी कि हमें जो टॉक्सिक होते हैं उनको खत्म करना होगा, पॉल्यूशन को खत्म करना होगा और हमें अपनी जो लाइफ स्टाइल है उसे और अच्छा बनाना होगा। ये सारी चीज, ठीक है। आगे कंप्लीटली समझ, आगे बात कर लेते हैं। तो अब जो है बच्चों ये आएगी आपकी डिबेट राइटिंग, ठीक है। डिबेट राइटिंग फोर्थ पार्ट में क्या है, डिबेट राइटिंग है कि online classes are more than offline classes, यानी कि जो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं इससे ये ज़्यादा अच्छी हैं ऑफलाइन क्लासेस से। कैसे अच्छी हैं आइए समझते हैं। तो इसमें देखो आपको क्या लिखना है, एक तो इसके इधर यानी कि इसके फेवर यानी कि पक्ष में, अगेंस्ट यानी कि इसके विपक्ष में लिखना है। तो मैं आपको दोनों बता देता हूँ। और ये जो डिबेट है ना बच्चों, ये वाली online classes better and offline classes वाला, ये मैं आपको ऑलरेडी एक डिबेट करवा चुका हूँ। सेम टू सेम डिबेट मैंने आपको करवाई है और वही सेम टू सेम बात है आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, और ये मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, ठीक है ना। तो दोबारा समझा देता हूँ कि पहले देखेंगे मोशन के बारे में। तो डिबेट जब आप लिखते हैं तो आपको कैसे लिखना होता है। ऑनरेबल जजेस, respected teachers and all my dear friends, I stand before you to express my views on the topic of online classes are better than offline classes, and I today Krishna of class 11th will speak for the motion. इसके मैं पक्ष की बात करूं, ठीक है। चलिए लिखेंगे इस तरीके से कि if you are so old minded, एक सेकेंड, हाँ, if you are so old minded and think that computers will distract kids for studies, अगर आप पुराने हैं और आपको ये लगता है कि आप जो कंप्यूटर्स हैं वो बच्चों को डिस्ट्रैक्ट कर देंगे पढ़ाई से, then I am really sorry, मैं आपके लिए क्षमा चाहूंगा, because let me remind you that the younger generation has become a long way with computers, यानी कि अभी के टाइम पे जो हमारी वर्तमान की जनरेशन है ये कंप्यूटर के साथ में पढ़ाई करके बहुत ही आगे बढ़ रही है, ठीक है। एंड then last की at present online education has become very fast because today people want to keep information about the whole world sitting at home, यानी कि इस समय ऑनलाइन क्लासेस जो है वो इतनी, इतनी तेजी से बढ़ती जा रही हैं कि लोग घर बैठे ही पूरी वर्ल्ड की जानकारी अपने पास घर बैठे ही चाहते हैं, ठीक है। And the again the list of online learning platforms is endless and continues to grow. There are lakhs of students and teachers who use the website app to prepare for the exams, यानी कि वर्तमान समय में बहुत सारी, बहुत सारे के सारे ऐसे ई लर्निंग फॉर्म्स होते हैं, सॉरी, बहुत सारे ऐसे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं, ऐप्स हैं जो खत्म नहीं होंगे, हमेशा ही बढ़ते रहेंगे। बहुत सारे टीचर्स हैं, बहुत सारे चैनल्स हैं, बहुत सारे एजुकेटर्स हैं वो लोगों बच्चों को पढ़ाने की कोशिश करते हैं जो वाकई में कभी गवर्नमेंट जॉब नहीं पा पाते हैं या कोई टीचर नहीं बन पाते। दे आर मोस्टली, जैसे हम लोग हैं, यूट्यूबर्स हैं, जैसे मैं हूँ, ठीक है, तो मैं अभी के टाइम पे आपको क्या पढ़ा रहा हूँ कि मैं यूट्यूब के माध्यम से आपकी एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूँ। तो ये भी एक इसी का एग्जाम्पल है कि मैं अगर टीचर नहीं हूँ तो लेकिन फिर भी मैं एक एज ए टीचर इस यूट्यूब के इस ऐप पर मैं आपको समझा पा रहा हूँ। किसकी वजह से? इस ऑनलाइन क्लास की वजह से तो ऐसा हो पा रहा है। आप पढ़ पा रहे हैं फ्री में और, अ, हमसे, ठीक है ना, या फिर किसी और से भी, तो वो किसकी वजह से हो पा रहा है? इसी वजह से तो हो पा रहा है, वही चीज है। Uh, it motivates, uh, it, uh, sorry, this is what moves away from traditional paper guides. Google has already changed the world grew to provide the, uh, greatest knowledge. यानी कि अभी के टाइम पे वो चीज जो पहले उपन्यास ग्रंथों से हमें देखने सुनने को जानने को मिलती थी, ठीक है, अ, कब, अ, बुक्स से हमें नॉलेज मिलती थी, आज उस शब्द को हटा दिया है इंटरनेट की जो गूगल लाइब्रेरी है उसने हटा दिया, ठीक है। In offline classes there would have been many left together due to which one teacher could not pay attention to all. यानी कि ऑफलाइन क्लासेस में क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो इसी वजह से जो टीचर्स होते हैं वो यहाँ पे अटेंशन उन्हें नहीं दे पाते हैं। And the children don't understand, वो नहीं समझ पाते हैं। E learning is also necessary because we cut tree to make paper and books. हमें बुक्स बनाने के लिए, पेपर बनाने के लिए पेड़ों को काटना पड़ता है, पर्यावरण का प्रदूषण होता है, which is harming use to environment. Instead of living the life of consumer, let's contribute life, uh, uh, let's contribute through ebooks. यानी कि हमें पेपर या लाइब्रेरी नहीं यूज करनी है, हमें ई बुक्स को यूज करना है, ठीक है। Instead of the collecting books that us uh, turn our phones and computers into virtual libraries and thank you, have a good day. जी जी आ जाती, ठीक है भाई। तो ये हो गया आपके किसके बारे में, आ, हाँ, online classes better than offline classes, ये हो गया मोशन। अब बात करेंगे इसके अगेंस्ट की। तो अगेंस्ट में फिर से लिखेंगे इस तरीके से कि ऑनरेबल जजेस, respected teachers and my dear friends, I stand before you express my, I stand here for you इस तरीके से view on the topic online classes are better than offline classes, and today I Krishna will speak against the motion. ठीक है, अगेंस्ट द मोशन कैसे लिखेंगे? लिखेंगे कि ऑनलाइन लर्निंग और e learning refers to learning through electronic media usual over the internet with no face to face interaction between teacher and student. यानी कि ऑनलाइन लर्निंग जो है, हालांकि मैं इस बात से एग्री करता हूँ ये तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जमाने में, ऑनलाइन क्लासेस में, इस इंटरनेट में जो टीचर्स होते हैं वो फेस टू फेस एक दूसरे से नहीं जुड़ पाते हैं। जैसे मैं हूँ, अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, तो हम फेस टू फेस नहीं जुड़ पा रहे हैं, ठीक है, ये किसकी कमी है। लेकिन अगर मैं फेस के साथ में वीडियो बनाता तो ये इसकी एक बहुत बड़ी पावर हो जाती।
ठीक है। It reduces the scope to adjust the modify the language as per the demand for audience, यानी कि मैं जैसे आपको समझा रहा हूँ तो ये एक मेरे समझाने का तरीका है। कई बच्चे जो होंगे उनको देसी लैंग्वेज समझ में आएगा, कई जो होंगे उन्हें हायर english समझ में आएगी, तो हर एक लेवल का मैं यहाँ पे समझा नहीं पाता, तो ये एक बहुत बड़ी कमी आ जाती है इसकी, ये बताया जाता है यहाँ पे। There is a lack of proper guidance, यहाँ पे एक बहुत ही गाइडेंस का लेक होता है। एंड सेल्फ इवेल्यूशन मैकेनिज्म, यानी कि वो अपना खुद का सेल्फ इवेल्यूशन कैसे करे इसकी भी कमी होती है। It will also reduce the employment among teachers as it involves only brain work and not physical work, they become lethargic. यानी कि ये जो है इसने बहुत ज्यादा कम कर दिया एम्प्लॉयमेंट को, कौन सी एम्प्लॉयमेंट को, जो टीचर्स की होती है उसको, ठीक है। This also leads to lack of discipline. क्या ऑनलाइन क्लास में डिसिप्लिन होता है? कभी नहीं होता। आप देखेंगे चैटिंग में कुछ ना कुछ बातें चलती रहती है, कमेंट में बातें चलती रहती है, तो ये सही बात नहीं है, ठीक है। There is no proper schedule like physical education, ठीक है, कोई शेड्यूल नहीं होता है फिजिकल एजुकेशन की तरह में, मतलब कि जैसे हम नॉर्मली जाते हैं फिजिकल क्लासेस में वैसे यहाँ पे कुछ नहीं होता। इन्वॉल्व एक्सीलेंट इंटरेक्शन, यानी कि कोई एक्सीलेंट इंटरेक्शन होता नहीं है जैसा कि फिजिकली क्लासेस में होता है। People make friends who support them and mentors who guide them. Thus no matter how fast technology should be not displacing learning, यानी कि मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि हाँ भाई ये जो ई लर्निंग है वो टेक्नोलॉजी बहुत तेजी से बढ़ रही है, बट मैं इस बात से एग्री नहीं हूँ कि हमें ऑफलाइन क्लासेस बंद कर देनी चाहिए। I hope you agree with my views. Thank you, have a good day. ठीक है भाई, यहाँ पे आपका जो SECTION नंबर बी था ये मैंने आपको समझा दिया इस तरीके से, ठीक है। तो आपके दोनों के दोनों डिबेट, अच्छा एक डिबेट और रहेगी क्या, ये डिबेट है बच्चों पीर प्रेशर इज गुड, यानी कि जो हमारे साथी लोग होते हैं, हमारे दोस्त लोग जो होते हैं, इनका जो दबाव है क्या ये हमारे लिए सही है या नहीं है, इसके बारे में। तो इसके बारे में देख लेते हैं कि पीर प्रेशर इज गुड। देखिए काफी बड़ा हो जाएगा, अब मैं इसको समझाऊंगा। तो अब ऐसे लिख लेना कि honourable jury members, teachers and my dear friends, I very cheerful morning to all of you. Today I am Krishna will present my views on the favour of topic peer pressure is good in today's world. ठीक है, यानी कि हमारे साथियों का जो दबाव है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अब क्यों जरूरी है तो इसके बारे में आप पहले इतना पढ़ लीजिए, और ये हमें किस तरीके से इंस्पायर करता है जो साथियों का दबाव होता है उसके बारे में आप इतना पढ़िए, एंड उसके बाद में आप यहाँ से लेके इतना पढ़ सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में आप एक चीज और लिखें, यहाँ पे लास्ट में आपको लिखना होता है इस तरीके से थैंक यू, ठीक है, थैंक यू लिखना होता है। तो साथियों का दबाव क्यों हमारे लिए जरूरी है इसके बारे में आप ये पढ़िए, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो है वो इसके मोशन में यानी कि फेवर में। अब साथियों का दबाव अच्छा नहीं होता है तो इसके लिए हम इसके अगेंस्ट में बात करेंगे, अगेंस्ट द मोशन यानी कि इसके विपक्षी बात हो रही है, तो सिंपल सा वही लिखेंगे। उसके बाद में ये हार्मफुल होता है, कैसे हार्मफुल होता है ये बता देंगे। Peer pressure is an invisible but powerful होता है, कैसे होता है ये भी बता देंगे। और बाकी का आपका जो पार्ट है वो आप पे यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। काफी बच्चों मेहनत लगी थी मुझे इसको बनाने में, ठीक है। खुद ही मैंने ये टाइप किया पूरा का पूरा अपने english लैंग्वेज के अकॉर्डिंग, जितना मुझे आता था अच्छे तरीके से। बाकी आप बताना मुझे कि आपने किस तरीके से लिखा था, और ये भी कि आपका पेपर गया कैसा था मॉर्निंग वाले बच्चों का, और जो इवनिंग है उनको ऑल द बेस्ट आप सभी के एग्जाम के लिए, ठीक है भाई।
अब मार्किंग स्कीम को खोल लेते हैं SECTION नंबर सी के लिए। तो SECTION नंबर सी हमारा देखिए बच्चों यहाँ से शुरू हो जाएगा और सबसे पहला ही जो SECTION नंबर सी का क्वेश्चन है सिक्स वाला लिटरेचर वाले पार्ट का, वो दिया हुआ है एक्सट्रैक्ट के संबंध में, और ये है कि when did childhood go, was it I day I cared to 11, was it the time I realized that hell and heaven could not be found in geography and before therefore could not be was that a day। तो ये सेम पैसेज मैंने आपको करवाया हुआ एक पेपर में, ठीक है, जो शायद मैंने परसों ही डाला था उसमें करवाया हुआ था। क्वेश्चन क्या थे? क्वेश्चन सिंपल सिंपल से हैं कि when does poet believe that his childhood has gone, तो कब पोएट को बिलीव हुआ कि उसका बचपन चला गया? When he was to be 11, जब वो तकरीबन 11 वर्ष का था, ठीक है। और उसके बाद में what is the quality acquired by the poet at the stage of his life, यानी कि उसकी इस लाइफ में उसे कौन सी क्वालिटी इसमें देखने को मिली थी, तो वो उस क्वालिटी का नाम था बच्चों रैशनलिज्म। क्या था? ऑप्शन नंबर जो है आपका ए, रैशनलिज्म नाम था उसका, ठीक है। अब रैशनलिज्म को बोलते क्या है भाई, कई बच्चे यही कह देंगे कि सर जी इसका जो मतलब है वो क्या होता है। तो बेसिकली यहाँ पे जो मतलब है वो ये बताया गया है एक तर्कवाद, वो अपना तर्क देना शुरू कर देता है इसमें, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है कि how did the poet know the hell and heaven are imaginary concept because of that when he could find, uh, find them in geography book। भाई ये तीनों के तीनों ही क्वेश्चन ना सेम टू सेम मैंने आपको अपने sample paper में करवाए थे, same to same question paper. तो देख रहे हो ना कि पूरा का पूरा ये क्वेश्चन ही आपका आ गया उसी में से, पूरा का पूरा आ गया है, ठीक। अब अथवा वाले में देख लेते हैं। तो अथवा वाले में यहाँ पे बच्चों कि now she has been already nearly as many years as that girl lived and of these circumstances there is nothing to say at all, it silence silence. अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन ये है कि who does that girl her refer to. यहाँ पे ये जो गर्ल है वो किसको रेफर कर रही है, ये रेफर करती है नैरेटर्स की, narrators mother as a girl, ठीक है ना, उसको रेफर करिए, ठीक है। These lines invoke to the feelings of, यानी कि इस माध्यम से, लाइंस के माध्यम से किस फीलिंग को दर्शाया गया है, तो, अ, लोनलीनेस एंड ग्रिफ, किसको दर्शाया गया है, अकेलेपन को और उदासी को दर्शाया, ठीक है भाई, किसको दर्शाया गया है, अकेलेपन को और उदासी को दर्शाया गया है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है, अ, डी राइट होगा। What is the poetic device used in the last two lines, यानी कि इन दो लाइंस में कौन सा अलंकार उपयोग किया गया है, तो वो है एलिट्रेशन, या फिर आप कह सकते हैं पर्सोनिफिकेशन कह सकते हैं। बच्चा अगर एलिट्रेशन लिखेगा तो भी सही जाएगा और पर्सोनिफिकेशन लिखेगा तो भी सही जाएगा, ठीक है। और जो बच्चे इवनिंग शिफ्ट के बच्चे हैं वो भी आप प्रैक्टिस करते चलिए, इसकी बहुत अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। दूसरा एक्सट्रैक्ट आपकी किताब से हॉर्नबिल से ही, और आप इसे चाहे तो ऐसे पढ़िए, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन क्या है कि what does the, uh, Dorcas use to test refer to, यानी कि ये जो एक शब्द है, ठीक है, कौन सा शब्द है बेसिकली, ये शब्द है डोरका, डोरकप्स के बारे में, ये बेसिकली किसके लिए उपयोग हुआ था, ठीक है। तो किसके लिए उपयोग हुआ है बच्चों, ये उपयोग हुआ है एक, अ, आंसर क्या है इसका, हाँ, आंसर है शेपर्ड, यानी कि एक जो चरवाहा होता है उसके लिए उपयोग किया गया था, ठीक है। क्या? ड्रोकवास god. Second, what were the feelings of local men and women, man and women towards narrator's car? क्या फीलिंग थी नरेटर्स कार के बारे में लोकल बंदों की? तो फीलिंग ये थी wonder and state the narrator's car some wave as they passed, यानी कि लहर की तरह की कुछ यहाँ पे बात कही गई है, ठीक है। दैट मीन्स कि, अ, कथावाचक की जो कार है ये पूरे के पूरे जो गांव में लोग थे वो उसे आश्चर्य की तरह से घूर रहे थे, ठीक है, जैसे मान लो कोई लहर सी आ गई उनके गांव में, ठीक। उसके बाद में how did sleep, uh, sorry how did sheep react at narrator's approaching car, यानी कि जो भेड़ थी उसने किस तरीके से, नहीं हाँ भेड़ों ने किस तरीके से उसको, अ, बेसिकली उसका रिएक्शन क्या था जब वो कार के पास पहुंचे, तो रिएक्शन ये था कि the sheep took evasive action and move away from the speeding car, यानी कि भेड़ों ने टालमटोल की कार्रवाई की और तेज रफ्तार से कार से दूर चली गई थी, ठीक है। अब अथवा में आपका क्या दिया हुआ है, अथवा में आपका ये वाला दिया हुआ था, इसके बारे में हमसे क्वेश्चन कुछ पूछे गए थे। क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या था कि, अ, what happened to the scanner, scanner में क्या हुआ था, क्या हुआ था स्कैनर में? तो स्कैनर में हुआ था बच्चों it stopped working due to manufacturing of a fan, यानी कि पंखे के काम ना करने की वजह से ये स्टॉप हो गया था। Why were plastic plastic funs, हाँ प्लास्टिक फंस ब्राउट, यानी कि, अ, ये जो थे प्लास्टिक फंस कैसे ब्राउट हुई इस तरीके से, तो fans were brought to remove sand from the scan machine, यानी कि स्कैन मशीन से बालू निकालने के लिए पंखे को लगाया गया था। एंड द थर्ड कि what does the, uh, curse of para refer to, ये पैरा क्या यहाँ पे रेफर करता है, ये तो ये रेफर करता है curse of para refer to the legend that anyone who uh, who would disturb the mummy would die a violent unnatural death, यानी कि अननेचुरल डेथ के बारे में, अस्वाभाविक मृत्यु के बारे में इसको ये दर्शाता है। कभी भी कोई मशीन खराब हो सकती है इस बारे में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने पैटर्न तो इस तरीके से बनाया था कि तीसरा एक्सट्रैक्ट आएगा बच्चों आपका एक एक नंबर के तीन क्वेश्चन का, लेकिन इन्होंने लिए हैं एक एक नंबर के चार। तो आइए समझते हैं, ये आपका दिया हुआ है और इसके बारे में फिर हमसे क्वेश्चन पूछेगा। तो क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले ये है कि why was the woman cautious about disturbing anyone in the house, वो घर में किसी को भी डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी क्योंकि उसके लिए वो अच्छा परिणाम साबित नहीं होता। तो क्यों? Because of that she did not want to expose before her family did not want anyone to see author, यानी कि वो नहीं चाहती थी कि वो कि ऑथर को दिखे, या फिर she did not want to be exposed before her family, ठीक है, अपनी फैमिली के सामने दिखाना नहीं चाहती थी, ये चीज है। And how do you think the narrator felt at women's behaviour, women का जो बिहेवियर था उसके प्रति नरेटर को कैसा व्यवहार, कैसा फील हुआ? तो the narrator probably felt disillusioned inhumanity and regret of Miss Darling's behaviour, यानी कि, अ, एक सेकेंड, अ, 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 ये तीसरा है ना हमारा, हाँ बेसिकली देखो ये एक तरीके से हमें कह सकते हैं कि श्रीमती डॉलिंग का जो व्यवहार था उस पर उसको पछतावा होता था नैरेटर को कि भाई उसकी जो ह्यूमैनिटी होती है एक, अ, महिला का दूसरे महिला के साथ में व्यवहार, वो इसका अच्छा नहीं था, ये चीज़ हमें बताई गई। एंड द, uh, थर्ड पार्ट कि why do why did narrator go to Mister Darling's home, because of that to have a look at the things once owned by her mother. ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा राइट हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी है ये हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में चौथा क्या है कि she vowed that everyone from author's family had perished in the war. तो क्या था भाई इसके बारे में, तो लिखेंगे आंसर। एक सेकेंड, अच्छा क्वेश्चन तो हमारा यहाँ पे है, मैं आंसर पढ़ दिया, सॉरी। अब why did women think that no one had come back because of that, क्योंकि वहाँ पे चल रहा है वॉर और वहाँ पे जो फैमिलीज होती है उनको बना लिया जाता है बंदी। ठीक है, तो ये सारी की सारी बातें यहाँ पे आ जाती हैं। अब आगे बात कर लेंगे यहाँ पे, अ, हमारे अगले क्वेश्चन की। तो इसी में अथवा में दिया हुआ था बच्चों हमारा अगला वाला, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आपका चैप्टर 1 है उससे लिया गया था। Why did narrator, uh, narrator came to his cousin Murad's house, क्यों आया था भाई, वो इसलिए आया था because the, the narrator ran over his cousin Murad's house because he wanted to inform, inform him about John Barrow visit, wanted to ask him to keep the horse till he learn to ride, इसलिए वो नहीं करना चाहता था। मतलब क्या है भाई, मतलब सिंपल सा है कि जो कथावाचक है नरेटर जो है ये चचेरे भाई मुराद के घर गया क्योंकि उससे जॉन वीरो की यात्रा के बारे में सूचित करना था, उसे घुड़सवारी सीखने के लिए, अ, कहना था, ये, ये यहाँ पे बोला, अ, कहना था। ठीक है, उसके बाद में कि the reaction of Murad in the extract is is one of, क्या रिएक्शन था उसका, रिएक्शन था फॉल्स एंगर यानी कि गुस्से टाइप। ठीक है, दी, अ, जियो, एक सेकेंड, जॉर्ज क्या नाम है इसका, what kind of reputation did the Gargantuan family enjoy, तो क्या रेपुटेशन थी, रेपुटेशन थी उसकी ऑनेस्टी के लिए उसे सभी जानते थे। ठीक है, और उसके बाद why did Aram went to keep the horse for a year, क्यों चाहता था, because he want horse riding before returning the horse, इसलिए वो एक साल तक उसे रखना चाहता था, या फिर उसे मुराद को ही सीखना था या फिर आराम को सीखना था, इसीलिए ये बात यहाँ पे आ जाती है। ठीक है भाई, तो ये आपका कंप्लीट हो गया पार्ट। आई होप आपको सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हमारे जो कुछ कुछ क्वेश्चन आंसर थे, मैं आपको वो क्वेश्चन दिखा दूँगा, आंसर दिखा दूँगा, आप समझ लेना। ठीक है, जैसे आठवां था कि why does not the father knew anything about the son even they living in the same house, यानी कि पिता को अपने बेटे के बारे में कुछ भी नहीं पता था जबकि वो दोनों एक ही घर में एक ही छत के नीचे रहते थे। क्यों नहीं पता था भाई, क्या बात थी वहाँ पे, तो बात ये थी the father son relationship actually non नॉन फंक्शनल, यानी कि जैसे हम, हम नॉर्मल अपने माता पिता के साथ हमारा व्यवहार होता ना, वैसा उनके साथ व्यवहार नहीं था। The father does not understand the aspirations, longings and craving of the son, यानी कि पिता उसके, उसको समझ नहीं पाता था, उसके एस्पिरेशन को, इच्छाओं को, उसकी बातों को। They not communicate with each other and behave like strangers, यानी कि वो कभी भी आपस में कभी बातें नहीं करते थे, ऐसा लगता जैसे अनजान हो, अजनबी हो, ठीक है, इसीलिए। अथवा में क्या है, justify the title of the poem the voice of rain. देखो क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको सेम ये भी करवा रखा है question, the voice of the rain का ये भी क्वेश्चन करवा रखा है, गायतोंडे के बारे में मैंने ये भी क्वेश्चन करवा रखा है कि बॉम्बे क्यों गया था, कब गया था, क्यों गया था, ठीक है ना, ये भी मैंने आपको करवा रखा है। तो मान लीजिए नहीं कि भाई 70 से 80% क्वेश्चन ना सेम टू सेम वही आया जो sample paper में मैंने आपको करवाया, ठीक है। तो हम देख लेते हैं जो टाइटल है the voice of the rain का वो क्यों रखा गया है। थ्रू द वर्ड्स, इसके through the words of the rain the poet has tried to bring out the importance of rain, earth's the planets of women, यानी कि इस वॉइस, इस ये जो पोएम है इसका नाम the voice of the rain इसलिए रखा है क्योंकि जो वॉइस है वो नैरेटर के हर एक सवाल का जवाब दे रही है, और ये रेन हमारी धरती के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, लोगों को ये बहुत ही ज्यादा सूचना देती है, बहुत ज्यादा प्रभावित करती है, उनके लिए काम की है, या मतलब और भी बहुत सारी बातें, ठीक है। As the poet translating what he rain speaking, ठीक है ना, और रेन जो बोल रही है वो हमें पोएट समझा रहा है। The whole poem is about the rain talking to poet, यानी कि बारिश जो है वो पोएट से बात करी है, इसीलिए ये टाइटल जस्टिफाइड किया गया है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या था कि, uh, what plan of action did professor Gaitonde have for visit to Bombay and why? क्यों जाता है भाई? Because of that professor Gaitonde has arrived at a plan of function in plan of action in Bombay. As a historian he would go to be, uh, big library, वो लाइब्रेरी जाना चाहता था, ठीक है, बड़ी बड़ी बुक्स पढ़ना चाहता था। That was sure, surest way of finding out the present state affairs was the, uh, reached, ठीक है ना, यानी कि उसने कुछ थ्योरीज वगैरह भी लिखी थी, उन्हीं सिद्धांतों के बारे में ये सारी चीजों को जानना चाहता था, इसीलिए वो बॉम्बे गया था। कौन? प्रोफेसर गायतोंडे। उसके बाद what does disappearance, disappearance of the painting from the wall in the lesson landscape of the south signify? तो लिखेंगे there was no sign of Woodard brush and the artist was never seen again in this world. जिसने वो पेंटिंग बनाई थी वो दोबारा इस दुनिया में देखा नहीं गया। This uh, the appearance, sorry, the disappearance of the painting from the walls, uh, signifies the knowledge of the spiritual inner world. It says that only the masters are aware of the of the within can go, uh, yonder any material form. ये चीजें यहाँ पे बताई गई, ठीक है भाई।
आगे आप सभी को समझ में अच्छे तरीके से ये वाला पार्ट, एंड आई होप आप सभी को अच्छे तरीके से तो समझ आ ही चुका हो। अब आठवां क्वेश्चन देख लेंगे। तो आठवां आपकी हॉर्नबिल किताब से लिया गया है, सॉरी जो स्नैपशॉट है उससे लिया गया है। क्वेश्चन क्या है कि what do you think the chief purpose of the poet, uh, in the poem tale of Melon City. वैसे चैप्टर लेकिन पोएम कहते हैं कि द टेल ऑफ मेलन सिटी इसका जो चीफ पर्पस है पोएट का वो क्या है। तो चीफ पर्पस क्या है भाई पोएट का, वो ये है, uh, Vikram Seth although through his poem he, uh, has made a stare on the people in power, यानी कि जो सत्ता में लोग बैठे हैं उनके ऊपर एक व्यंग किया है। क्या, he has humoristically presented the idea that it does not matter to people who the king, यानी कि, uh, who the king, ruler और head of state, state is with the understanding that let them live in peace, live uh, liberty and identify. He mocks the government syst-, uh, he mocks the government system. तो यहाँ पे ये कुछ कुछ बातें कही गई हैं। आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो ये है क्या, बेसिकली विक्रम सेठ जो है इन्होंने इस कविता के माध्यम से सत्ता में जो लोग बैठे हैं उन पे व्यंग्य किया है। उन्होंने बड़े ही मनोरंजन ढंग से ये प्रज-, विचार प्रस्तुत किया कि लोग क्या सोचते हैं ये मायने नहीं रखता, मायने ये रखता है कि राजा कौन है, शासक कौन है, वो प्रजा के लिए क्या करता है और प्रजा को शांत रखने के लिए, स्वतंत्र रखने के लिए कैसे कैसे तरीके अपनाता है। वो, अ, सरकारी व्यवस्था का जो जनता होती है वो मजाक उड़ाते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब आगे क्या था, आगे ये था भाई कि थ्रू द मेलन सिटी, एक तरबूज के शहर के जैसा, the poet represented any nation who policies are based on, uh, superstitious and old age beliefs, यानी कि, uh, इस तरबूज शहर के माध्यम से कवि ने किसी भी राष्ट्र का प्र-, किसी भी राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है जिसकी नीतियां अंधविश्वास और पुराने जमाने की मान्यता पर आधारित है, उसके बारे में, ठीक है। अब, अ, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन था कि in the poem the address, sorry poem नहीं लेसन है the address, why does the author visit morning, uh, Miss Darling house, why does she later decide to the forget address, ठीक है। और जब पहले क्यों गई और जाने के बाद उसने क्यों सोचा कि मैं ये एड्रेस भूल जाऊं। There are many reasons. In the lesson the address the narrator goes back to Darling's house in search of her past, her memories and belongings, यानी कि वो अपनी अती-, अतीत की मेमोरीज को लेने गई थी, अपनी माता की जो किताबें टाइप में थी, अ, थिंग्स थे, कपड़े, वो लेने गई थी, ठीक है। However when she, when she sees, एक second, when she sees her belongings in their new sitting they lose their value और value and significance as they are no longer associated with her life and her memories. She decide, she decide to forget the address and the thing, forget the past and look towards the future. That means यहाँ पे क्या बताया गया, यहाँ पे ये बताया गया है कि ये जो पार्ट है इसमें कथावाचक अपने अतीत की, अपने यादों की सामान की तलाशने के लिए श्रीमती डॉलिंग के घर वापस जाता है। हालांकि जब वो अपने सामान को अपनी नई सेटिंग के साथ में देखता है तो उसका उसे इंपॉर्टेंस नहीं आ, समझ आती। क्यों भाई? क्योंकि अब उसके जीवन में और उसकी यादों से वो जुड़े नहीं थे और वो पता और उन चीजों को भूलना चाहती थी, क्योंकि अब वो अतीत को भूलकर अपने भविष्य को देखना चाहती थी। अतीत उसका कितना भी खराब रहा हो, अब उसे अपना भविष्य अच्छा करना है, ये यहाँ पे बताया। ठीक है, तो ये आपका कंप्लीट हो गया। अब कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं आपको उन क्वेश्चन का आंसर सीधा सीधा दिखा दूंगा, क्योंकि आ, काफी टाइम से वीडियो मैं बना रहा हूँ और अभी ट्वेल्थ के लिए, ट्वेल्थ क्लास के लिए मुझे वीडियो बनाना है, तो काफी दिक्कत हो जाएगी बोलने में ना, ठीक है। इसीलिए तो मैं आपको सीधा सीधा क्वेश्चन का आंसर दिखा दूँ, आप देख लेना आपके आपने कैसे लिखा था, ठीक है। बाकी आपके हिंदी के एग्जाम के लिए मैं बता देता हूँ, आपके हिंदी के एग्जाम के लिए और फिजिकल के एग्जाम के लिए कल से यानी कि 20 तारीख से हम आपके लिए वीडियो लेके आएंगे, ठीक है, जिसमें आपकी तैयारी हम बहुत अच्छी करवा देंगे, हिंदी और फिजिकल की, टेंशन मतलब अच्छी तैयारी करवा दूंगा, ठीक है। अब answer any one of the following that छह मार्क्स के आपके क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि the million dollar scanner had quite because of sand in the cooler fan, imagine yourself in as one of the guards who was on duty on the night of the of the scan of Tut's mummy. आपको इमेजिन करना है और उसके आधार पे आपका जो एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पे बताना है कि जब उसका स्कैनर किया जाता है टुट्स का, उसके बारे में, ठीक है। तो आप लिख देंगे कैसे, यहाँ से लेके इसके बारे में इतना का जो पूरा का पूरा पार्ट है इसे आप पढ़ लीजिए और लिख देंगे, लिख देना आसान तरीके से, ठीक है, क्योंकि अब मैं समझाऊंगा तो भाई काफी टाइम हो जाएगा और थोड़ी दिक्कत भी हो जाएगी, इसीलिए आप समझ लेना, ठीक है। बाकी मैं ध्यान रखना हो अपनी तबीयत का कहीं बिगड़ ना जाए, ठीक है, क्योंकि अभी आपके एग्जाम की भी तैयारी और भी है, बहुत सारे उनकी करवानी है, ठीक है। तो आप पढ़ लीजिए इसको, ठीक है, क्योंकि ये पेपर है आप कर चुके हैं, तो आपको बस अंदाजा ये लगाना है कि आप लिख के कैसे आए। तो आपने इसमें से अगर थोड़ा सा भी फिफ्टी परसेंट भी मिलता वो जुलता लिख दिया ना, आपको नंबर मिल जाएंगे, पूरे मिल जाएंगे इवन, टेंशन ना हो, ठीक है। अथवा में क्या है, अथवा में नौवे का दिया हुआ है कि Gangadhar Pant had did had not been sorry Gangadhar Pant had not been this Bombay before. Imagine before imagine yourself as Gangadhar Pant, describe how this Bombay was different from that once you knew before the adventure. तो लिख देंगे जो पार्ट हमें चाहिए इसके बारे में, जो पॉइंट है वो यहाँ आपको मैंने आपको बता दिए, इन पॉइंट्स के माध्यम से आप सेंटेंसेस बना के और आंसर आप लिख देंगे, ठीक है भाई। एंड टेंथ की बात कर लेते हैं। Uncle Khusro has a simple attitude towards the problems of life, it is no harm pay to pay not to attention. Do you agree with the outlook towards life और do you think the attitude of escapist nature? Give your reasons for your answer. आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, आपको आंसर देना है। तो यहाँ पे अंकल खुसरो के बारे में कुछ कुछ बातें आ जाएंगी और फिर कुछ बातें जो है वो आपके अनदर पार्ट्स के इसके बारे में आ जाएंगे, and the last one is ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो आपका इस तरीके से छह नंबर का ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। आप इसको पढ़ना, क्योंकि हो सकता है कि इवनिंग के बच्चों के पेपर में ये क्वेश्चन जरूर आए, ठीक है। तो आप इसे पढ़ना और अच्छे से तरीके से समझ लेना, ठीक है।
एंड, uh, टेंथ का हमारा दूसरा पार्ट है उसे देख लेते हैं। तो you believe the social message convert in the lesson Mother's Day is relevant to the present day to and you wish to convey the message in your school assembly. Write in speech every day is Mother's Day. तो स्पीच लिखनी है मदर्स, मदर्स डे के ऊपर, जो कि ऑलरेडी आपको मैं बताया, बता चुका हूँ, ठीक है। तो लिख दें, लिखेंगे कैसे? तो मदर्स डे के ऊपर ये कुछ कुछ बातें आ जाती हैं, आप इसको पढ़िए। जैसे कि क्या क्या बातें आ जाएंगी, बातें आ जाएंगी the play conveys the message that the woman in the house needs to be appreciated for all her efforts in keeping the house and family in order. यानी कि, अ, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि घर को क्लीन रखने के लिए, घर में लोगों को अच्छा बनाए रखने के लिए जो मैं वुमेन होती है हमें उसका सम्मान करना चाहिए, ठीक है। आवर मदर्स एंड जो our mothers and wives work and, uh, work hard daily turning and, uh, turning our houses into homes. They receive no waves, have no week-, weekends, had no work round the clock. Little we realize the hard work they put into make all effort. यानी कि इनके लिए कोई घड़ी नहीं होती है, कोई समय नहीं होता, कभी उठ के काम करने लगते हैं, बहुत सारे काम करते हैं, हमें पता भी नहीं चलता। हमारे लिए हमारे माता पिता इतना ज़्यादा काम करते रहते हैं, तो हमें उनको सम्मान देना चाहिए, ठीक है। एक तरीके से डेली ही हमें मदर्स डे मनाना चाहिए, हमें अपने मम्मी, मम्मी को प्यार करना चाहिए, ठीक है। और ये सच्चाई भी है बच्चों कि जब आप सो के उठते हो तो उस समय आपको खाना वाना सब तैयार मिल जाता है, ठीक है। ये और उस समय आप सो के उठे, मम्मी खाना, मम्मी चाय, ठीक है ना। तो एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि आपके हर एक एफर्ट को पूरा करने के लिए आपके माता पिता बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज आपको यहाँ पे लिख देनी है, मेनली आपको मम्मी की बात करनी है और आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन था वो आपको समझ में आ गया। एक सेकेंड, अच्छा ये एक वो है पोस्टर है जो शायद मैं आपको नहीं करवाया था, ठीक है। वर्ल्ड हेल्थ डे के ऊपर है, आप देख लेना इवनिंग शिफ्ट के जो बच्चे हैं, कहीं आपके में ना आ जाए, जो कि सेवन्थ अप्रैल को मनाया जाता है। योगा इंपॉर्टेंस होता है, बेनिफिट्स क्या है फिजिकल एक्टिविटी के वो हमने बता दिए। Keep healthy at least thirty minutes of physical activity daily, issued by health department. इस तरीके से कुछ कुछ ये पार्ट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट आपको समझा दिया मैंने अच्छे तरीके से, जितना मेरी तरफ से हो सकता था आपके एग्जाम के लिए वो मैंने आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से समझा दिया, ठीक है भाई। तो इस तरीके से भाई आज का जो हमारा यहाँ पे मेन पार्ट था, कौन सा, एक सेकेंड मुझे ये लेना पड़ेगा होम पर, इसको भी लेके चलते हैं एकदम होम पर। हाँ, तो हमारा जो आज का बच्चों मेन पार्ट था क्लास 11 के जो english का आपका एग्जाम हो चुका है उसके ये जो आपका पेपर है इसके आंसर की के बारे में, यानी कि इसके मार्किंग स्कीम के बारे में तो मैंने आपको समझा दिया। बाकी आपकी तैयारी के लिए, आपकी फिजिकल और हिंदी के लिए, ठीक है, आपकी फिजिकल एजुकेशन के पेपर के लिए और साथ ही आपके हिंदी के पेपर के लिए अभी हम सैंपल वो लेके आने वाले हैं जिसमें आपकी तैयारी हम करवा देंगे अच्छे से।
और बस आपने करना क्या है कि जितना आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, आप अपना प्यार दिखाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी बच्चे जुड़े इससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और उनको भी हेल्प मिले हमारी वीडियो से। आप सभी को पता है कि कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है हमारी वीडियोस की। आप देख ही सकते हैं कि इवनिंग मॉर्निंग का जो हमारा आपका english का पेपर हुआ है, इसमें से 70 से 80 परसेंट, मुझे तो लग नहीं रहा था कि 70-80 परसेंट आएगा, मैंने तो सोचा था कि अराउंड 60 परसेंट आएगा, लेकिन देखो पेपर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया अराउंड 70 से 80, 80 परसेंट भी आप मान सकते हो कि पेपर वही आया जो दो sample paper मैंने आपको करवाया। इवन देखो जो आपका ग्रामेटिकल पार्ट होता है ना, यानी कि बी वाला पार्ट होता है, उसमें तो सेम टू सेम वही क्वेश्चन आ गया। तो आप सोचिए क्या होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं। तो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि जितना हो सके आप वीडियोस को शेयर की, शेयर कीजिए कीजिए, ठीक है। बाकी आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।